हेलो एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से Rudra Nursing Express में हार्दिक स्वागत है। आशा करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज का हमारा important topic community health nursing के अंतर्गत आज हम लोग UNICEF टॉपिक के बारे में डिस्कशन करेंगे, जो कि एक इंटरनेशनल हेल्थ एजेंसी है। इस विडियो में आप जानेंगे क्या इसका introduction है, क्यों उसको स्थापित किया गया, कौन-कौन से इनके रीजनल ऑफिसेज हैं, क्या इनके उद्देश्य थे और क्या-क्या UNICEF कार्य करता है। मेरी विडियो खासियत, आपको यहाँ पे हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों में ही नोट्स प्रोवाइड किया जाता है। यदि आप इस विडियो का pdf प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को फॉलो कर सकते हैं, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। और जो भी व्यूअर्स इस चैनल पर पहली बार विजिट किए, चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लें और साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक कर लें ताकि आप सभी को हमारे नर्सिंग से रिलेटेड विडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। चलिए बात कर लेते हैं हम लोग introduction की। तो सबसे पहला हमारा पॉइंट है UNICEF originally called the United Nations International Children's Emergency Fund in full, now officially United Nations Children's Fund. ठीक है, क्या कहना चाहता है याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यूना-, UNICEF का जो पहला नाम था, पूरा नाम क्या था, United Nations International Children's Emergency Fund था। ठीक, लेकिन अब इसका नाम जो है चेंज कर दिया गया है। अब इसका ओरिजिनल नाम क्या है आपको याद रखना है, जो करंट नेम है यूनाइटेड नेशंस चिल्ड्रंस फंड। ठीक है, तो अब ये इसका पूरा full form होगा, राइट। चलिए बात करते हैं इसकी स्थापना कब हुई थी। तो याद रखना है आपको 11 दिसंबर 1946। ठीक है, अलेवेंथ दिसंबर 1946 में जो है इसकी स्थापना हुई थी। बात कर लेते हैं हम लोग इसकी हेडक्वार्टर की। तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, न्यूयॉर्क सिटी। और न्यूयॉर्क सिटी कहाँ पड़ेगा आपका, United State of America, right. चलिए बात कर लेते हैं हम लोग इनके हेड की। प्रमुख कौन थी, कैथरीन एम रसेल इनके जो है हेड हैं, राइट। चलिए बात कर लेते हैं हम लोग ब्रांड एम्बेसडर की। तो इस समय इंडिया में UNICEF के द्वारा बनाए गए ब्रांड एम्बेसडर कौन है, तो याद रखिएगा आयुष्मान खुराना, जो कि एक बॉलीवुड एक्टर हैं, राइट। चलिए बात कर लेते हैं वाई स्टेबलाइज्ड, आखिर इसकी स्थापना क्यों की गई। तो सबसे फर्स्ट हमारा पॉइंट है to provide immediate relief to children and mothers affected by world war second. ठीक है, क्यों स्थापित किया गया, याद रखिएगा द्वितीय विश्व युद्ध से प्रभावित जो बच्चे और माताएं थीं उनको तत्काल राहत प्रदान करने के लिए जो है UNICEF की स्थापना की गई। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट हमारा UNICEF, जिसको अभी हमने क्या कहा था, करंट नेम क्या है उसका, यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रन फंड। ये आपको याद रखना है, पुराना नाम नहीं लिखना है। ठीक है, has been working in India since 1949 to promote the rights and well-being of children. UNICEF जिसको हम संयुक्त राष्ट्र बाल कोष कहते हैं, ठीक है, जो कि इसका पूरा नाम है, बच्चों के अधिकारों और कल्याण को बढ़ावा देने के लिए उन्नीस सौ उनचास से भारत में काम कर रहा है। यानी कि अगर आपसे कोई पूछे कि UNICEF की भारत में कब स्थापना हुई थी, तो आपको याद रखना है 1949 में। और इसका हेड ऑफिस कहाँ है या रीजनल ऑफिस कहाँ है, तो न्यू दिल्ली हो रहेगा। ठीक, चलिए बात कर लेते हैं हम लोग UNICEF के रीजनल ऑफिस के, यानी कि क्षेत्रीय कार्यालय। ठीक, पूरे वर्ल्ड की अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहला हमारा है the Americas and Caribbean regional office. ठीक, ये कहाँ पे होगा? पनामा सिटी। ठीक, पनामा इसकी जो है कंट्री रहेगी, राइट। चलिए नेक्स्ट हमारी रीजनल ऑफिस है Europe and Central Asia regional office. ठीक, कहाँ है ये? जिनेवा में। और जिनेवा कहाँ पड़ता है आपको याद रखना है, स्विट्ज़रलैंड। ठीक है, अगला हमारा रीजनल ऑफिस है East Asia and the Pacific regional office, Bangkok Thailand में, राइट। चलिए नेक्स्ट है हमारा Eastern and Southern Africa regional office, ये कहाँ पड़ेगा आपका? नैरोबी में। और नैरोबी कहाँ है? कीनिया में, राइट। चलिए अगला है हमारा Middle East and North Africa regional office. ठीक, ये कहाँ पे है? अमान में। और अमान कहाँ पड़ता है? जॉर्डन में, राइट। चलिए अगला है हमारा साउथ एशिया। ठीक है, तो इसका रीजनल ऑफिस कहाँ पड़ेगा? काठमांडू, नेपाल में, राइट। अगला है हमारा West and Central Africa regional office, ये कहाँ पड़ेगा? सेनेगल में। क्लियर है। चलिए बात कर लेते हैं हम लोग ऑब्जेक्टिव की कि UNICEF के क्या उद्देश्य हैं। तो सबसे पहला है हमारा it aims to eliminate hunger, violation of children's right and discrimination against caste, region और religion. The prime objective of UNICEF is to protect children around the world and provide access to basic rights such as a good education, food, sanitation, immunization etcetera. ठीक है, इसका मुख्य उद्देश्य भूख, बच्चों के अधिकारों के उल्लंघन और जाति, क्षेत्र या धर्म के खिलाफ भेदभाव को ख़त्म करना है। क्लियर है। UNICEF का प्रमुख उद्देश्य दुनिया भर में बच्चों की रक्षा करना और उनको अच्छी शिक्षा प्रदान करना, अच्छा भोजन प्रदान करना, स्वच्छता का ध्यान रखना, टीकाकरण प्रदान करना। ठीक, ये इनके बुनियादी कार्य होते हैं किसके? हमारे UNICEF के, राइट। चलिए बात कर लेते हैं हम लोग Functions की, UNICEF के क्या-क्या कार्य हैं। तो सबसे पहला हमारा चाइल्ड हेल्थ, ठीक है, बच्चों के स्वास्थ्य को लेकर ये बहुत ही जागरूक रहता है। ठीक, अगला क्या है? चाइल्ड न्यूट्रिशन, यानी कि बाल पोषण, बच्चे को जो है संतुलित पोषण आहार हमें यहाँ पे प्रदान करता है ये कौन? UNICEF, राइट। ठीक है, परिवार एवं बाल कल्याण, ये उनकी स्थापना करता है और उनको देखता भी है। चलिए अगला है हमारा एजुकेशन टू ऑल, सभी के लिए शिक्षा, यानी कि कोई भी जात का हो या कोई भी धर्म यहाँ पे आड़े नहीं आता है। ठीक है, चाहे अमीर हो चाहे गरीब हो, हर एक बच्चों के लिए यहाँ पे एजुकेशन दी जाएगी। ठीक है, अगला है हमारा promotion of primary health care, यानी कि प्राथमिक स्वास्थ्य देखभाल को बढ़ावा देना। क्लियर है। नेक्स्ट है हमारा promotion of basic environmental sanitation, बुनियादी पर्यावरणीय स्वच्छता को बढ़ावा देना। ठीक है, अगला क्या है? Provide safe and wholesome water. ठीक, होलसम वाटर से मतलब क्या है? पौष्टिक जल। ठीक है, और सुरक्षित, कैसा जल होना चाहिए? सुरक्षित और पौष्टिक जल हमें उपलब्ध करवाना चाहिए, राइट।
चलिए नेक्स्ट है हमारा currently UNICEF is promoting a campaign known as GOBii campaign to encourage four strategies for child health revolution. वर्तमान में अगर हम बात करते हैं तो UNICEF बाल स्वास्थ्य क्रांति के लिए चार रणनीतियों को प्रोत्साहित करने के लिए उसने जो है गोबी नाम का एक अभियान को वो बढ़ावा दे रहा है, ठीक है। तो गोबी का मतलब क्या है यहाँ पे, जी फोर क्या हो जाएगा आपका ग्रोथ चार्ट। अभी ग्रोथ चार्ट से मतलब क्या है, बेटर मॉनिटर चाइल्ड डेवलपमेंट, यानी कि हमें यहाँ बच्चे के विकास का मॉनिटर करना है with the help of growth charts, ठीक। ओ का मतलब क्या है, for oral rehydration to treat all mild and moderate dehydration, ठीक है, यानी कि बच्चे में जल की कमी यानी कि पानी की कमी को रोकने के लिए हमें उसे ओरल रिहाइड्रेशन देते रहना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या है हमारा बी, बी का मतलब क्या हो जाएगा फॉर ब्रेस्ट फीडिंग, ठीक है, माँ का स्तनपान बच्चे को बहुत ज़रूरी है, जो कि बहुत विभिन्न प्रकार की बीमारियों से बच्चे की रक्षा करता है, क्लियर है। चलिए आई का मतलब क्या है यहाँ पे, इम्यूनाइजेशन, ठीक है, यानी कि टीकाकरण। अब ये टीकाकरण जो है किन से हेल्प करता है, तो यहाँ कुछ बीमारियाँ लिखी हुई हैं, जैसे कि आपका मिसल्स हो गया, डिप्थीरिया हो गई, पोलियो हो गया, पर्ट्यूसिस है, टेटनस है और ट्यूबरक्लोसिस है। आशा करता हूँ कि टॉपिक आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। टॉपिक कैसा लगा comment करके ज़रूर बताएं। यदि आपको ये विडियो पसंद आया है, आपके लिए हेल्पफुल है, तो उसे like ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा इसे Share करें। तो तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Take care and bye bye. Thank you so much.